तो हमारा नेक्ट टॉपिक है जब केमिकल प्रपर्टी इस आप मेटल में यह रियक्शन ऑफ मेटल इस एक्षिट के साथ मेटल किस तरह सरीट करते हैं यह टॉपिक हम लोगों ने जब मेटल बेस शरीट करता है तो इस सेम चीज यहाँ पे रिपीट करने हैं ठीक है लेकिन सारे एस drivingchod हाँ नहीं करते हैं यह भी है और सारे हीं नहीं निकालते हैं यह भी कंडिशन तो सारे को कुछ एक्जामपल पर लोगों दिखते हैं जो आपके कोर्स में इस पर हैं तो सबसे पहले है कौन सा मेटल दिया जाए है मैंने मैगनेशन मेटल लिया और हाइड्रोप्लोरिक एसीड ठीक है यह एक्टिविटी भी दिया है आपके एंसीराटी बूप में कि कुछ मेटल्स लीजिया और उनको डालूट हाइड्रोप्लोरिक एसीड से रियक करेंगे डा एसा एसीड जिसमें वाटर ज्यादा है और एसीड कामाउंट कम है तो ऐसे एसीड आलूट एसीड बोलते हैं यह भी हम लोगों ने एसीड बेस चक्टरम पढ़ाता तो जब कुछ मेटल्स को लेकर आलूट हाइड्रोप्लोरिक एसीड से रियक कराएंगे तो क्या प्रोड एसीड कर सकता है तो पूरे फ्रीक्षं के साथ और जो लेब इंचार्ज है या टीचर है उनके सामने ही प्रफार्म किया जाए अदर्वाइस बाकी मेंटल से लोगों रियक्सिन करा सकते हैं जो इतने जादा एक्जो थर्मिक नहीं है या हाईली रियक्टिव नहीं है तो म हमारा प्रोडक्त मिला मैगनेशियम क्लोराइड, MgCl2, मैगनेशियम का बैलनेसी 2 होता है, Mg2 फ्लस तो 2 फ्लस है तो इसके साथ 2 माइनस जूड़ना चाहिए, तो 2 क्लोरीन जूड़ गया हो गया बैलनस तुह तो से माइट में आपको बैलनेसी या दोनी चाहिए, ओके, और hydrogen gas liberate होता है यानि निकलता है बबल के फाउंड बनता है hydrogen gas जो है pop sound create करता है hydrogen bubble जहां निकलना हो आप अगर हम लोग माचीस से आग बगार दें तो एक जैसे छोटा सा पटाका होता है बहुत चोटा सा बहुत ही कम जोर सा उसके जैसा वाज वो करेगा पट पट इसलिए इसको पॉप sound वाला gas बोलते है hydrogen gas तो magnesium का acids reaction यानि especially hydrochloric acids के साथ reaction की है तो हमको product क्या मिला magnesium chloride जो एक तरह का salt है और उसके साथ हमको क्या मिला hydrogen gas उसके बाद क्या दिया है कौन सा नहीं मेटल है ऐल्मुनियम जींक आइरन का रेक्शन कराते हैं फिर जींक का फिर आइरन का सबकार hydrochloric acid से कराते हैं या activity दिया है तो एल्मुनियम का कराएंगे तो बनेगा अल्मुनियम क्लोराइड एलस एल 3 प्लस hydrogen gas अभी मैं रेक्शन को बैलस नहीं कर रहा हूं क्यों लिख रहा हूं ठीक है तो सभी ओवराल यह समझ लीजिए कि अल्मुस्ट सभी metal acid से जो करते हैं वो salt बनाते हैं corresponding salt और hydrogen gas लिपरेट करते हैं यानि hydrogen gas का bubble फॉर्म होता है ठीक तो यह हो गया जींक क्लोराइड लेटन सीर टू देखी अल्मुनियम के साथ 3 क्लोरीन क्यों लगा क्योंकि अल्मुनियम का बैलेंसी 3 होता है जींक क्लोरेंसी 2 होता है इसके साथ 2 क्लोरीन लगा और hydrogen gas बना है न उसके लावा iron का hydrochloric acid सभी एक्षण करें तो iron chloride बना यहां भी hydrogen gas बना इस सारी एक्सम्ट आप बैलेंस करने के लिए हो सकता है पूछे तो इसले बैलेंस करना आपको आना चीए ठीक है बहुत आसान है यह उतने जादा टेफिकल नहीं है तो दो हाइड्रोजन यहां दो लगा देता हूं है दो लगाने इस क्लोरीन दो हो गया यहां सरी गिलेंस पलिह यहां पेई कलोरी एक अल्मोमी यह यहां यहां क्लोरीन तीन है नियुद्राण दोह चिरेंग तो क्या किया अब हब सारी गफ्रीक्ट मैंटी ह्कोरे आगर दहां गब हर स्कावह तो मुझे याँ 6 लगाना पड़ेगा, यानि एक बार में नहीं होगा, इसमें कुछ एरर भी आएंगे, कुछ-कुछ होता है एक बार में जाता है बैलंस, तो 6 हो गया, 6 अधिन थे प्रोडिंग, 6 प्रोडिंग करने के लिए आँ भी 2 से मटिप्लाई करना पड़ेगा, अब तो 2 से आमें डिपाई होते हैं, आभी 2 से हो गया बैलंस, ठीक है, इस तरह से आप इन दोनों का भी बैलंस करिएगा, यह आपका होगवर्क है, ठीक है, नेम बात आपको है, जो पहला चप्टर से रिलेटेड़ अगर आपको बैलंस ही आएगा, तो आपको बैलंस करना ही पड़ेगा, इसके जो भी एक्वेशन आ रहा है, उसको बैलंस करने का प्रयास करिए, और पहले चप्टर के अलावा, अगर और किसी चप्टर से केमेश्टी का क्वेशन आया, रियक्शन का, तो उसको आप बीना बैलंस किया भी लिख सकते हैं, बस प्रोड़क्ट और रि समझने आजाएगे, तो हमने देखा कि मैगनेशियम, अलोनियम, जिंक, आयरन ये एसिट से रियक्ट करने हैं, और सॉल्ट बना रहे हैं, और हाइडोजन गयस प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है, अच्छा, अब इसके बाद कुछ और मेटल लेते हैं, माली जी कॉपर, अब इसका रीजन पूछ लेगा, है ना, या फिर पूछेगा कि, वेन यू एड कॉपर मेटल इन डाइलूट हाइटोख्लोरीक एसिट, वाट विल हैपन, राइट दर केमिकल रियक्शन, ये सब कुछ दिएगा, राइट दर केमिकल रियक्शन लिखेगा, तो आपको लग पिर सोदियं, पिर केल्सियम, मगनेशियं, पिर अल्मुनियं, जिंक, एरन, पिर टीन, स्टैनेट, फिर लेड, पिर हाईट्रोजन, पिर कॉपर, पिर मरकरी, मरकरी के बाद, सिल्वर, एजी, और सबसे लास्ट में एउ, गोल्ड, ठीक है, यह इतने नीचे हैं, इसलिए नोबल मेटल है, गोल्ड के नीचे फिर प्लेटिनम आता है, यह नोबल मेटल से आता हैं, कुछ तीन-चार मेटल से, और यह सबसे हाइली रेक्टिव है, करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट प्रोड़ूस करते हैं, प्रोड़क्ट के अलावा, ठीक, तो मैं बता रहा था कि कॉपर जब है, उसको हाइड्रोग्लोरिक हैसिट से रियक्टिव कराते हैं, डाइल्यूट हाइड्यूट, तो रेक्शन क्यों नहीं देता है, इ कि जब भी acid और metal react करता है, तो salt और hydrogen gas जबनता है, वो एक तरह का displacement reaction भी है, है न, यहाँ पर क्या होता है, डिस्प्लेस करता है, जिसे यहाँ देखिए, hydrogen को डिस्प्लेस कर दी iron, उसकी जगह ले लिया, बाकी balance ही बगरा हो गया, वो तो balance है न, तो यह एक तरह का displacement reaction होता है, जो metal acid से react करता है, या metal base से react करता है, ठीक न, लेकिन यहाँ पर displacement possible नहीं है, क्योंकि hydrogen ज़्यादा रेक्टिव है, वो ज़्यादा रेक्टिव को कम रेक्टिव वाला कभी displacement नहीं कर पाएगा, और reactivity किस पर based है, activity based है, number of free electron in outermost cell, outermost cell में कितने free electron है, उसके अधार पर किसी metal का reactivity high up होता है, ठीक है, जिसमें यतने ही कम electron रेंगा, वो उतना ही तेजी से react करेगा, तो hydrogen में एक ही electron होता है, copper में दो electron होते है, बाहर किसल में, तिसरे ज्यादा highly reactive है, तो यह reaction पॉसिबल नहीं होगा, copper इसको dispatch नहीं कर पाएगा, अब रेक्शन पॉसिबल नहीं होगा, तो हमको क्या मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, ही मिलेगा, same to same, यानि reaction हुआ है नहीं, जो इधर रखे वह उधर है, कुछ हुआ है नहीं, बदब mix किया नहीं, क्योंकि कुछ reaction होई नहीं रहा है, तो overall कह सकते हैं कि कोई reaction प्रोसेड नहीं होगा, जैसा रेक्टन डालेंगा, तो ऐसा ही रेक्टन जैसे का तेसा पड़ा रहेगा, ठीक है, तो यह सब चीज़ों के बेस्ट कुष्चन भी तोड़ा ठीक ही आ सकता है, इसको भी आप ध्यान देंगे, ठीक, और कुछ मेटल सा देख लेते हैं, और कुछ मेटल सा जो हाईडोजन गैस नहीं प्रोड्यू कोई मेटल, जैसे कुछ असे इसे इसे हैं, काँछ आसे हैं, क्या करते हैं, यह वार मेटल हाई से था है, तो sa auto hydrogen gas बनना चाया है, अग जीतर केस में बनता भी है, लेकिन कुछ ऍफी इसे नहीं प्रोड़ नहीं अगे नहीं बंता है, जैसे माघ लेजीए, कॉइसा अग लि जीरें थो जीलेटोगों आनते और बात का घहां तो टॉमलगों को डॉनेट्टा है यह पर न अगिस्पर अहीं जीलिए घटीकन को डॉनेट करता है तो इसके वाहतम संगता है ना और मेगनेशियम नाइट्रेट ही बस नमेगा उसके अलावा कुछ भी हाइड्रोजन गैस वगरा नहीं बनता है क्योंकि ये सारा सारा हाइड्रोजन जो है सप्लाई कर जाएक इसके पास देखने को मिलता है क्योंकि नैट्रीग एसीड इस वगराइज़िण ऑट्रांसफर कर देता है मेटल को और साथ में जो हीड्रोजन गैस बनता भी है जिसे में डिया करता है तो है अलिए माली है सबने और hydrogen gas जैसे ही बनेगा वो इसमें से एक्सा जो oxygen वो रिएक्ट करके water बना देगा है तो hydrogen gas की जगा पर water यहां पर बनता है hydrogen gas क्यों नहीं बनता है क्योंकि इसमें से इसका nature oxidizing agent का nitric acid का तो यह जैसी hydrogen gas बनने जायेगा उसी में oxygen अपना दोनेट कर देगा और water बन जायेगा that is why nitric acid के case में hydrogen gas नहीं मनता है जब और nitric acid किसी metal से रियक्ट करता है किसी mental से बात की जाये ठीक है तो यह हो गया इसके बाद इतने ही एक्सन आपको समझने है बहुत ज्यादा डीटेम में नहीं जानी ही जैसे तो भी एक्सन बहुत सारे अलिमिटेड है बड़ आपको अभी लिमिटेड और जीतना बताया जा रहा है उसके अंतरगती आएगा उस जातानी है उसे कम आसकता है जातानी है और हाँ हाँ अडै व क्यां टापीक है इए बॉक्स में कर और आ क्कारे जीस को लाहब हाट बहुत है प्रिच को उलते हैं और ऐक्को उलते हैं अटे थरगन रेजेर को आयल गंवाटर मैं इस सब्द का मतलब है, यह सब्द कोई Latin भासा से लिया गया है, जिसका मतलब होता है, Royal Water, Royal का मतलब शाही, मतलब राजशाही वाला ऐसा कुछ, special, ऐसा कुछ मतलब आता है, ठीक है? तो, Equa Regia, इस क्या होता है? Equa Regia ले होता है, यह तरह का दो Acid का मिक्शर होता है, दो Strong Acid का मिक्शर होता है, तो, पहला Acid क्या होता है, इस में, Nitric Acid, जिसका मलब HNO3 लिखते हैं, दूसरा Acid होता है, Hydrochloric Acid, जिसको HCL लिखते हैं, simple सा, Hydrochloric Acid, यानि HCF, और दोनों ही Concentrated लिए जाते हैं, इस केस में, Concentrated यानि, पानी की मात्रा एकदम नहीं, पानी इसमें एकदम नहीं रहेगा, ठीक है? फुल्ली Concentrated रहेंगे, तो इस वज़ा से, अग एक्वारेजिया बनता कैसे है, जब हम लोग माल लिजे, किस रेशियो में लेंगे? 3 to 1 की रेशियो में, यानि, अगर हमको एक सलूसन बनाना है, एक्वारेजिया का, तो हम लोग क्या करेंगे? माल लिजे, अगर हमको एक्वारेजिया बनाना है, हमारे पास दोंगे एचिड है, तो हम लोग 3 ml लेंगे, HCl, Hydrochloric Acid, Concentrated, और 1 ml लेंगे, Nitric Acid, Concentrated, ठीक है, 3 to 1 की रेशियो में लेना है, अब ये आप थोड़ा भी ले सकते हैं, बड़ा भी ले सकते हैं, जैसे आपको 60 ml या 100 ml बनाना है, तो उसके हिसाब से हमको Concentrated निकालके Convert करना पड़ेगा, ठीक है, अगर हमको 10 ml बनाना है, तो 10 ml में, 10 ml में इसका, 10 ml में, 3 हिस्सा कि किसका रहेगा, 10 ml में लगदा, 3 parts रहेगा, Hydrochloric Acid का, और 1 part रहेगा, Nitric Acid का, हैना, तो ये चीज़ यादत में, 3 to 1 के ratio में लेना है, कोई भी वो मात्रा रहे, ये तो मैंने 4 ml का solution मालीजी बना दिया, जिसमें 3 ml हाइट्रोक्लोरीक Acid लेगा, और 1 ml मैट्रीक Acid, 3 to 1 ratio बन गया, और हम लोगो 1000 लीटर में मालीजी एक का रहेगा बनाना है, तो उस case में फिर हमको वो ratio का formula जो लगा कर हम लो हाइट्रोक्लोरीक Acid का ratio कितना है, 3, 3 upon 4, 4 on the total ratio into 1000 ml हाइना, एक लीटर मेकर जार मेल होता है, इसको solve करेंगे, चार दोना के 8, 420, 750 ml, हाइना, 750 ml क्यारिंगे, हाइट्रोक्लोरीक Acid, जब हम लोग एक लीटर मना रहे हैं, वाल लीटर मना रहे हैं, एक लीटर मना रहे हैं, तो 750 ml हाइट्रोक्लोरीक Acid लेंगे, तो 1000 ml में से माइनस कर देंगे, तो 250 ml हमारा Nectric Acid होगा, ठीक है, ध्यान देने वाली बात यह है, एक परग्या जो है, दो strong Acid को mix किया जाता है, 3 to 1 के ratio में, और जब इसका जरूरत होता है किसी reaction में, तभी इसको mix करके बना जाता है, इसको mix करके रख दिया गया है, तो वो stable ही रहता है, इसका जो power या strength है, इतना जादा होता है कि जिस container में रखा जाएगा, ज्यादे लंबे समय तर तो उसको भी पिखला देगा, यह अच्छे खासे metal को भी पिखला देता है, जैसे gold हो गया, gold, silver, इस तरह के metal को, platinum, इस तरह में जरुरत होती है, इसकी थोड़ी-गोडी, तब उसी सना इसको बनाया जाता है, तुरंट यूज किया जाता है, ठीक है, क्योंकि ज्यादा देर रखने पर फिर यह नुकसान कर सकता है, बहुत ज्यादा है, ठीक है, और किसी भी खड़ेरे को leak कर सकता है, तो इतना तेज होता है, जैसे ही बना कर इसको किसी solution मिला देंगे, तो इसका प्रभाव उतना नहीं रहता है, ठीक, तो यह होगी हमारा एक्वारी, जिसको रॉयल वाटर बोलते है, और यह बहुत सारे strong metal को melt करने के लिए इस्तमाल किया जाता है, जैसे ornament वाले metals हो गया है, इन सब सीजों क जिसमें hydrochloric acid का हिस्सा 3% मदब 3 हिस्सा होता है, एक तिहाई मदब 3-4 होता है, कर सकते हैं, तो यह इतना हिस्सा आपका HCL लेगा, और बागी 1-4 हिस्सा क्या रहेगा, nitric acid, 3-1 के ratio में मिक्स लिया जाता है, और highly corrosive and very strong acid होता है, टीक है, clear? अब आगे बढ़ते हैं, यह सब सारी चीजों को आप शेक से समझ दीजिए, जितना दीजा है उतना ही पढ़ना है ज्यादा नहीं, रेक्सन आप मेटल भीत, क्या है टॉप भी कर रहा, solutions of other metal salt, solutions of other metal salts, ठीक है? तो यह fourth type है, chemical properties का, metal, non-metal में, metal का, reaction of metal with solution of other metal salts, बाकी दूसरे metal salts से जब metal रियक करता है, तो क्या होता है? तो यह रियक्सन काफी हीजी है, पहले लिए आप पढ़ चोके हैं, जैसे कि आप पढ़े होंगे, बहुत बार पढ़ते हैं, पहले चप्टर में नहीं पढ़ाता है, कि माल लेजे, copper metal है, नहीं, माल लेखे हैं, एक container में copper sulfate लीए है, ठीक है, जो blue color का होता है, solution, water से mix है, और इसमें iron nail, ठीक है, iron nail डाला गया है, solid form में रहाएगा, nail लिट देते हैं, लोहें की पत्धे-पत्धी कील डाल देंगे, इस solution में, copper sulfate के solution में, तो फिर क्या होता है, क्या होगा, यह रेक्षान होगा, और activity series आपको याद रखना पड़ेगा, है ना, तो रेक्टिटी सीरीज में, अगर सोचेंगे, समझेंगे, याद रखेंगे, तो पता चले आपको, कि iron जो है, copper से काफी उपर पाया जाता है, activity series में, यह highly reactive है, as compared to copper, तो copper को displaced कर गयाएगा है, है न, यह सारी से जहें हम लोग first chapter में पढ़ चुके हैं, तो यह तरह का displacement reaction है, iron sulfate बने का जो green का होता है, dirty green या alka green, और copper हमारा free हो जाएगा, और नीचे बैठ जाएगा, brown color का, है न, क्योंकि copper brown color होता है, ठीक, तो यह जी action हो गया, हम माल लिजे, उल्टा करते है, माल यह हमारे पास पहले से iron sulfate है, किसी container रखाया, पानी mix है, green color का है, ठीक, अब इसमें मैंने copper डाला, copper के कुछ टुकडे, छोटे-छोटे बहुत copper filing, जैसे iron filings होते हैं, powder के form में लग दो, उसी तरह से copper के बुरादा जैसा, powder जैसा होता है, तो उसको मैंने डाल दिया, अब क् यह reaction होगा, तो आप सोचेंगे, reactivity series के ध्यान रखेंगे, तो देखेंगे कि copper जो होता है, reactivity series में iron से नीचे पाया जाता है, अब नीचे है, reactivity series में, that means कि copper उतना यादा reactive नहीं है, कि इसको displaced कर पाया iron को, तो यहाँ पे reaction नहीं होगा, इसको आपको बताना पड़ेगा, कि as as far as the reactivity of the copper, we see that copper is very least reactive as compared to iron from the reactivity series of the metals, that's why there will be no reaction in this case, यान, इस केस में reaction नहीं होगा, क्यों कि copper जो होता है, कब reactive होता है iron से, किसी होजा से copper जो है iron को displaced नहीं कर पाया, और जब डिस्प्लेस नहीं कर पाया तो reaction होगा नहीं, और reaction नहीं होने का मतलल क्या है, यह यह से चीज़ जा देंगे, यह से पढ़ा रहेगा, यानि, इस साइट भी यह लिख देंगे, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन लिखना पड़ेगा कि reaction will not happen, यहां भी यह लिखा, यहां भी यह लिखा, यहां भी यह लिखा, यानि कुछ चेंज नहीं होगा, reaction हुआ है नहीं, iron सं ठीक है, और क्या है, यह सारी जोगे, यह अभी इंगों में पड़ा, यह displacement type of reaction है, इसको उन लोग क्यारी चप्तर में भी कड़ चुके हैं, के, ओके, यह सारी चीजे हो गई, इस तरह के और भी metal salts और reaction है, जैसे मान दीजिए, कोई और लेके हैं, कॉपर सलफेट, प्रस जि जिंक, ठीक है, यह तो एकसा नहीं होगा cross link देते हैं, और देखे, जिंक जो होता है, कॉपर से काफी उपर होता है, हाइडोजन से भी उपर होता है, ठीक है, तो इसलिए, जिंक जो है, चादार एक्टियो है कॉपर से, कॉपर को डिस्प्लेस करेगा, उसको हटा कर उसकी जना ले लेगा, तो बन जाएगा, जिंक सल्फेट, यह भी हम लोग पहले चेप्टर में बढ़ चुके हैं, तो वही सारी चीजह है, कुछ नया नहीं है आपर इस topic में, और यहाँ पर क्या बच गया, हमारा copper left हो गया, solution में बैठ गया, जिंक सल्फेट, जैसा कि मैं बार ब इस compound बनाता है, तो यह भी color बेच रहेगा, कोई color इसमें नहीं रहेगा, वाइट बोल सकते हैं, colorless बोल सकते हैं, colorless बोलना ज्यादा में बैटर रहेगा, जिक, यहाँ पर भी displacement हो गया, displacement वही को possible है, जिस केस में, जो metal add किया जारा है solution में, other metal की salt में जो add किया जारा है metal, व पठाक से पठाकर, sulfate से, जो भी salt से react करके, तोड़क बना देगा, और हमारा जो, पहले वाला salt का metal लाएगा, वह side में नहीं कल जाएगा, है ना, तो इस तरह से displacement reaction होता है, ओके, अच्छा, तो यह था हमारा, solution of the other metals का reaction, अब इसके बाद, reactivity series की बाद थोड़ी सी, इसी में बताई गई है, क्योंकि यह reactivity series पर बेश था, यह सारा reaction, जो अभी हम लोग इस topic पढ़ रहते हैं, तो थोड़ा सा reactivity series को भी उनको समझना पढ़ेगा, हाला कि हम लोग यह पहले chapter में पढ़ चुके हैं, बट फिर भी यहां पर दोबारा reactivity series of metals, metals का एक series है, उनके reactivity कधार, कौन ज्यादा reactivity है, कौन कम reactivity है, कौन एकदम weak reactivity है, तो वो एक pattern बनाया गया, कुछ popular metals का, सभी metal का नहीं बनाया गया, ऐसे तो बहुत सारे metal है, periodic table में हो नेचर में, लेकिन जो कुछ popular या common metals होते हैं, जो अक्सर लोग उनका reaction वगरा द देखते रहते हैं, तो उसका केवल series हमको देखना है, फिलाल higher class में आप जाएंगे तो लंबी series हमको मिलेगी, जिसमें सारे metal गारे में होगा 151, तो फिलार हम लोगो, तो रेक्टुटी series में कौन कुछ popular metal का है, ascending order देखना है, ठीक है, तो रेक्टुटी series चलिए, भलिक ल यह ज्यादा नीच यादा रहा है, magnesium, aluminium, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, tin, tin, tin का हैसन लिखते हैं, stannet बोलते हैं, फिर lead, hydrogen, copper, mercury, mercury, silver, gold, फिर platinum, इस तरह से सार्य सार्य बहुत सारा लंबा series है, तो फिलार हमको इन कुछ popular metals के बारे में ही पढ़ना है, यह होगे हमारा reactivity series, इस series में metal top पे होता है, उसके reactivity high होती है, तो reactivity series का अगर strength देखा जाए, तो इस तरह बढ़ता है, नीचे से उपर के तरो, ठीक, नीचे स आएगा, वो कम reactivity रहेगा, ऐसा ही, यह order घरता जाएगा, यह reaction, highly reaction देने का जो order है, वो नीचे आने पे घरता जाएगा, ठीक, तो highest reactivity, उपर रहता है, highest reactivity वाला metal जो है, इस series में, इस order में सबसे top दे रहता है, और lowest वाला, lowest वाला जो होता है, bottom जो होता है, सबसे नीचे होता है, lowest reactivity, लेटिनम किसी किसी book में नहीं दिया रहता है, तो gold जहाँ पर मान सकते हैं, है न, तो gold जो है, आपकी post के साब से, इस reactivity series में सबसे नीचे आ least reactive होगा, बहुती कम reaction देगा, ना के बराबर, तीसले इन सब को, gold, silver, platinum, इन सब को, noble metals भी बोला जाता है, because, they do not react very easily, that is why they are known as noble metals, किक है, okay, ये होगे है, अब इसके बाद हमको, क्या पढ़ना है, ये reactivity series पर समझ नहीं, reactivity series को माला जी आपको define करना है, तो आप बोल सकते है, reactivity series is the series of metals, in order of their reactivity, and reactivity depends on the number of free electrons available in their balanced cell, balance cell में जतने जादा, या मतलब जो electron है, कितना easily वो react करते हैं किसी और atom, element से, या metal से, उसी को, उसी के बैसिस पर ये reactivity series बनाई गई है, ठीक है, तो reactivity series यानि, metal का एक क्रम, जिसमें सबसे ज़्यादा reactive metal जो होगा, वो टॉप पर रता है, वो सबसे least जो रता है, वो रता है bottom पर, और अगर कभी इनके बीच में आपस में reaction होगा, किसी भी तरह से, कोई भी reaction, तो उस case में क्या होगा, कि ज़्यादा reactive metal, least reactive metal को displace कर देगा, है न, तो इस तरह से, ये reactivity series का topic भी end हो गया, अब हम लोग next topic में आगे पढ़ेंगे, कि कैसे metal और non-metal react करते हैं, और फिर उसके बाद क्या होता है, ओके,